माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की पहली महिला बछेंद्री पाल हमारे साथ मौजूद हैं। आइए जानने की कोशिश करेंगे कि किस अभियान के तहत आज ये कानपुर आई हैं और क्या मिशन है इनका। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका JMD News में। मैम, क्या मिशन है आज आप लोग कानपुर आई हैं, क्या है?
मिशन गंगे है क्लीनिंग का हमने जो अभियान जो बीड़ा उठाया है, ये टाटा स्टील एडवेंचर फाउंडेशन का इनिशिएटिव है और ये मेरा लॉन्ग चेरिश ड्रीम भी था। मैंने ये गंगा राफ्टिंग भी किया था 1994 में पूरी महिलाओं का। उस समय उद्देश्य था कि महिलाओं को बाहर निकालना और ये हार्डकोर एडवेंचर उसमें आगे बढ़ाना, विमेन एम्पावरमेंट, नारी सशक्तिकरण जो भी है। तो उस दौरान में हमने देखा, मैं तो उत्तराखंड के एक छोटे से गाँव में आती हूँ और भागीरथी नाम है उस समय नदी का, जो आगे जाके गंगा होती है। तो वहाँ पे देखा मैंने इतना साफ सुथरा, हरिद्वार से नीचे देखा तो बहुत मैली गंदगी और बहुत देखा मैंने कि लोग अंधविश्वास के नाम पे क्या नहीं करते हैं। तब से मैंने ये ड्रीम किया था, तब से मैंने एक सपना था कि मैं दोबारा जब करूँगी तो तब ये पूरा फोकस क्लीनिंग पे करूँगी। और तो ये इनिशिएटिव अभी हमने लिया और बाद में नमामि गंगे के साथ में एक पार्टनरशिप में हम लोग ये अभियान कर रहे हैं और इसलिए हम बनारस हैं। हमने शुरू किया हरिद्वार से और ये 1500 किलोमीटर हम राफ्ट करके भी आ रहे हैं, थोड़ा सा साहसिक करके, ताकि क्योंकि मिशन गंगा इतना आसान नहीं है, गंगा का क्लीनिंग करना इतना आसान नहीं है, उसमें चाहिए जज्बा, जुनून और साहस की भी जरूरत है। तो 1500 किलोमीटर हम लोग वहाँ से राफ्टिंग करके पटना तक जाएंगे। इन बिटवीन जो मेजर मेजर सिटीज़ हैं वहाँ पे तीन-तीन दिन रुक करके आ, हमारी टीम दो काम करती है। एक तो लोगों में अवेयरनेस लाना, और अवेयरनेस लाने के लिए स्कूल और बच्चे सबसे सही लोग हैं, क्योंकि आज के बच्चे कल का हमारा भविष्य, और आज के बच्चे अगर जागरूक हैं तो हमारा भविष्य जागरूक है। तो एक तो वो काम करते हैं, और उसके साथ साथ में हम लोग कुछ टीम जो है वो प्रैक्टिकली घाटों में जा करके और गार्बेज को निकालते हैं। वो हर हर की पौड़ी से लेकर के अभी तक लगभग चौबीस हजार किलो इन्होंने गार्बेज निकाले हैं।
सरकारें लगातार प्रयास कर रही हैं, करोड़ों अरबों रुपए अभी तक खर्च हो चुके हैं, लेकिन गंगा साफ नहीं हो पा रही है। क्या कारण मानती हैं, क्यों हो रहा है?
इसका तो मैं सोचती हूँ खाली सरकार नहीं कर सकती इसको, तो एक जन आंदोलन पूरा देश में ये आना चाहिए और सबको जुड़ना चाहिए अपने अपनी जगह, अपने अपने एरिया में, और पहल करना चाहिए।
इतना बड़ा अभियान का बीड़ा आपने उठाया है गंगा सफाई का, क्या लगता है कि पर्वत पे चढ़ना आसान था या गंगा को साफ करना आसान है?
और जब पर्वत चढ़ेंगे तो तभी ये जज्बा जुनून आता है, क्योंकि मेरे साथ में आठ एवरेस्टर है और हम लोग क्योंकि वहाँ पे इतना हार्ड वर्क एंड इतना लिमिटेड रिसोर्स में, कम से कम संसाधन में भी अपना जो चोटी होती है वहाँ तक पहुँचने का पूरा मन बना लेते हैं। तो ऐसे लोग वही स्पिरिट चाहिए, वही भावना चाहिए गंगा को क्लीन करने के लिए भी।
तो ये थी हमारे साथ बछेंद्री पाल, जिनका साफ तौर पे कहना है कि लोगों में जो जुनून है वो होना चाहिए, लोगों की जागरूकता होनी चाहिए, तभी गंगा साफ हो पाएगी। कैमरा पर्सन बलराम पांडे के साथ अमन तिवारी, JMD News, कानपुर।